अपने टेलीग्राम के अंदर ऐसे मतलब जो टीम्स लगाते हैं, टेलीग्राम पे टीम मिलेगा, ऐसे रिजल्ट्स चाहिए हैं तो आप लोग ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम का। आपको फाइनल टीम जो है टेलीग्राम पे मिलने वाला है। इंडिया और श्रीलंका का ओडीआई मैच है जिसमें विराट कोहली, रोहित शर्मा खेलने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए 200 पे रैंक आया है यहाँ पे, और यहाँ पे 2000 रैंक आया है सेम मैच के अंदर। यहाँ पे देखिए 800 पे रैंक आया है। तो ये ग्रैंड लीग के जितने सारे विनिंग्स हैं, ये सारे ग्रैंड लीग के अदर अदर मैच के विनिंग्स हैं, जो सारे हमारे सब्सक्राइबर हैं जिनको टीम हम लोग फ्री में टेलीग्राम पे प्रोवाइड करते हैं। तो आप लोग टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पे आपको ऐसे रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है, अच्छे ग्रैंड लीग रिजल्ट मिलेंगे कल के मैच के अंदर। तो ये वीडियो मैं शाम को तो बनाता नहीं हूँ नॉर्मली, बट आज मैं बना रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। तो चलिए डायरेक्ट से हम लोग वीडियो पे चलते हैं और बताते हैं क्या है कि और कैसे आपको करना है। तो देखिए इंडिया का मैच है, सबसे पहले तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे कितने अच्छे अच्छे रैंक्स, तेरह सौ पे रैंक आया है और कोई पाँच हज़ार जीता है, कोई चार हज़ार जीता है, हमेशा विनिंग करते रहते हैं। ग्रैंड लीग छोटे छोटे पॉइंट से मिस होता है। टेलीग्राम चेक कर लीजिएगा, ये हमारा टेलीग्राम है। यहाँ पे आपको फ्री टीम भी मिलता है, यहाँ पे आपको प्राइम भी मिलता है। फ्री टीम यहाँ पे आपको मिलेगा बीस मिनट पहले, ठीक है, और पैंतीस सौ सब्सक्राइबर है थ्री पॉइंट फाइव के। और ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है जिसपे प्राइम आप लोगों को मिलता है। प्राइम का प्राइस है दो हज़ार, चार हज़ार नहीं, पाँच सौ रुपये, और वो भी एक दो महीने नहीं, लाइफ टाइम के लिए। पाँच सौ में लाइफ टाइम टीम मिलेगा, विनिंग की पूरी गारंटी। आप लोग चेक कर लेना। और जिनको प्राइम लेना है हमारे टेलीग्राम पे आ जाना, फ्री टीम भी मिलेगा और प्राइम के अंदर ग्रैंड लीग विनिंग होता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि कल कौन-कौन से लोग इंडिया से खेलने वाले हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इंडिया से यहाँ पे एक दो आप काउंट कर लें, है ना, तीन चार पाँच छः, छः प्लेयर हो गए ना, सात आठ नौ और एक दस रियान पराग, ग्यारह कुलदीप यादव, बारह अर्शदीप सिंह, तेरह मोहम्मद सिराज, चौदह खलील अहमद और एक पंद्रह हर्षित राणा। तो पंद्रह प्लेयर हैं जिनमें से ग्यारह खेलने वाले हैं और ग्यारह में नाम आप समझ सकते हैं, चार बॉलर्स तो मोस्ट प्रोबेबली खेलेंगे ही खेलेंगे। सो कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली खलील अहमद, ये खलील अहमद खेलने वाले हैं, ठीक है। तो चार बॉलर हो गए कौन कौन से, कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और खलील अहमद। तो ये चार बॉलर हो गए, चार इधर से हो गए और साथ ही साथ यहाँ से काउंट करेंगे तो एक पाँच, एक छः और एक सात, सात मान लीजिए अभी तक फिलहाल, सात आठ नौ दस, या तो दुबे जी खेलेंगे तो रियान पराग, और एक ग्यारह, यही हो सकता है। कोई एक बैठेगा, आप जो जो भी बैठ ले, है ना। हो सकता है यहाँ पे अगर ऋषभ पंत खेलते हैं तो यहाँ पे बैठा दिया जाएगा किसको, दुबे जी को, या तो रियान पराग को बैठाया जाएगा, यही बात है, है ना। नहीं तो हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली सुंदर को ही बैठा दें ये लोग, अब इनका चॉइस है, लेकिन परफॉर्मेंस सभी का अच्छा है। इंडिया की तरफ से अगर देखा जाए अक्षर पटेल, सुंदर सारे अच्छे हैं। तो चलिए अब यहाँ पे बात कर लेते हैं श्रीलंका के साइड से कुछ ज़्यादा चेंज है नहीं। श्रीलंका के साइड से जो खेलते हैं वही यहाँ पे खेलने वाले हैं, कोई खास यहाँ पे चेंज नहीं होने वाला है। कुछ सिर्फ चेंज है, ज़्यादा चेंज है नहीं, जो कि मोस्ट प्रोबेबली वही चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में, लेकिन उससे पहले पिच बॉलिंग सपोर्ट है।
स्पिनर को सपोर्ट है, मतलब फाइनल टीम तो टेलीग्राम पे आपको मिलेगा ही, और जिनको प्राइम लेना होता है तो वो मिल ही जाता है वहाँ पे बहुत रीजनेबल प्राइस में, दो चार पाँच हज़ार नहीं, सिर्फ पाँच सौ, ठीक है। और यहाँ पे आप देख लीजिएगा, यहाँ पे विनिंग की पूरी गारंटी है दोस्तों, एक बार ट्राई टेलीग्राम पे विनिंग चेक कीजिएगा। यहाँ पे एक सौ छियासठ रन लगने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए तो ये कोलंबो का मतलब वो श्रीलंका का नहीं ग्राउंड वेन्यू है, आप इस पर काफ़ी सारे मैचेस हो रखे हैं। श्रीलंका जीत के आ रही है, यहाँ पे इंडिया जो है इंडिया भी जीत के आ रही है। श्रीलंका का होम ग्राउंड है, थोड़ा सा जो उनका मनोबल थोड़ा बढ़ ही जाता है। और हालांकि ओडीआई में इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, बांग्लादेश के खिलाफ जीते हैं। हालांकि इंडिया के सामने इन्होंने देखिए यहाँ पे नौ मैच इंडिया जीता है तो एक मैच सिर्फ श्रीलंका जीता है। और ओडीआई की बात है, ये कोई टी ट्वेंटी नहीं है, इसमें दस दस ओवर प्लेयर कराने वाले हैं। क्लियर बात है, आप लोग समझ रहे होंगे ना कि मैं बोल क्या रहा हूँ। चार ओवर नहीं, यहाँ पे ज़्यादा ओडीआई है, पचास ओवर का मैच है, समझ सकते हैं। तो पचास ओवर का मैच है तो यहाँ पे स्कोरिंग तो आराम से इंडिया वाले कर रहे हैं, तो तीन सौ रन आराम से लग जाएंगे, तीन सौ रन में डाउट नहीं होने चाहिए अगर इंडिया वाले अपने फर्स्ट बैटिंग करते हैं तो, वो जाहिर सी बात है, ठीक है, क्लियर बात है। यहाँ पे आप इनके रिकॉर्ड्स को देख लीजिए, कुछ पुराने रिकॉर्ड्स है जिस पे विराट कोहली भी काफ़ी मैचेस खेल रखे हैं, शुभमन गिल भी खेल रखे हैं, स्ट्राइक रेट भी ठीक ठाक है। और हालांकि उनकी तरफ से कुछ प्लेयर्स है, हसरंगा हैं, ए फर्नांडो हैं, इनके रिकॉर्ड्स अच्छे हैं कुछ, है ना। जो इनके मैचेस हुए हैं वो आप ज़रा देखेंगे तो ये दो हज़ार तेईस में हुआ है, जिसमें आपने देखा होगा कि तीन सौ सत्तावन रन इंडिया ने बना दिया और यहाँ पे ऑल आउट हो गया श्रीलंका। यहाँ पे पचास रन बना पाए थे, ऑल आउट हो गए थे, देख लीजिए आप खुद ही देख लीजिए। और यहाँ पे इंडिया तुरंत से छः ओवर में ही कवर कर दिया, एक भी विकेट लूज़ किए। यहाँ पे इंडिया ने दो सौ तेरह रन बनाया, दस विकेट लूज़ कर लिया था, वो भी लास्ट तक खेला। और यहाँ पे भैया एक सौ बहत्तर रन पे ऑल आउट। तो इंडिया जहाँ तक देख रहे हैं आप लोग बीट कर रही है, विकेट्स इंडिया के गिर रहे हैं लेकिन स्कोरिंग हो रहे हैं। स्कोरिंग के ऊपर आप नहीं कह सकते, लेकिन श्रीलंका के साइड से क्या देख रहे हैं कि इनके विकेट ज़्यादा लूज हो रहे हैं, मतलब पूरा all out all out all out her match के अंदर ऐसा देखने को मिल रहा है। तो ये कंडीशंस के ऊपर हो जाएगा सारा चीज़, आप लोग देख लीजिएगा। चलिए तो फिर जानते हैं, क्योंकि ओडीआई है तो ओडीआई में देखिए प्लेयर का परफॉर्मेंस अलग अलग होता है, जिसमें आप असलंका को देख लें, बंदा टाइम लेता है और कुछ अच्छा करके ही जाता है, मतलब टीम के अंदर जो होता है कंट्रीब्यूट अच्छा करता है। तो ऐसे ऐसे कुछ प्लेयर हैं, तो चलिए सबके बारे में जान लेते हैं। देखिए लोकेश राहुल का परफॉर्मेंस आप देखे होंगे ओडीआई में काफ़ी अच्छा रहता है, ओडीआई टी ट्वेंटी जो भी खेले ये अपने तरफ से पूरा कंट्रीब्यूट करते हैं, तो ड्रीम टीम के अंदर मोस्ट प्रोबेबली ये रहते ही हैं। तो आपका एक प्लेयर तो निकल गया जो ड्रीम टीम के अंदर रहता है। अब बात करेंगे कुशल मेंडिस की, तो यहाँ पे कुशल मेंडिस भी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन के आ जाते हैं, जो यहाँ पे आपके लिए लगभग से कह सकते हैं क्या परफॉर्मेंस करके आते हैं अपनी टीम की तरफ से। तो आप इनके तरफ से एक प्लेयर को लेकर चल सकते हैं और उसके ऊपर डाउट है नहीं, क्योंकि कैचेस पैचेस यहाँ पे लेते रहते हैं, तो आप दो प्लेयर को मिस नहीं कर सकते, आप दो प्लेयर को लेकर चल सकते हो और इसके ऊपर डाउट आपको होना नहीं चाहिए, क्योंकि दोनों ड्रीम टीम के अंदर रहेंगे तो दो प्लेयर लगभग लगभग से निकल गए। हो सकता है तो यहाँ पे कि मेंडिस आउट भी हो जाए, बट यहाँ पे कहना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि ओडीआई है, हो सकता है यहाँ पे कैचेस वैचेस यहाँ पे लें और वही गलती होता है प्लेयर से और उसी गलती का यहाँ पे फ़ायदा ये उठा सकते हैं, एक दो कैच यहाँ पे शायद ले लें। अब देखते हैं लिया जाए ना लिया जाए, फाइनल तो भी नहीं है फिलहाल, ठीक है। ऋषभ पंत खेलते हैं, हम लोग ट्राई करके चल सकते हैं, ऋषभ पंत अच्छे खेलते हैं और डाउट नहीं है इसके ऊपर।
के परेरा की बात करें, हमेशा ड्रीम टीम के अंदर नहीं आते, कभी कभार आते हैं, अभी अच्छा करके खेल रहे हैं, हर लीग के अंदर हमने देखा है परफॉर्मेंस काफ़ी मस्त है, बट आप सबको नहीं ले सकते, सीधा बात, नो बकवास। चलिए अब बाकी की बात नहीं करेंगे हम लोग। रोहित शर्मा आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है, रोहित शर्मा को आपको ट्राई करके चलना चाहिए, आपके लिए लगभग से अच्छे बैटिंग से पॉइंट देते हुए नजर आएंगे, समटाइम्स कुछ कैच भी ले लेते हैं और इसमें कोई डाउट नहीं है तो, लेकिन यहाँ पे बैटिंग से रोहित शर्मा कुछ अच्छे करते हुए नजर आएंगे, मोस्ट प्रोबेबली ड्रीम टीम के अंदर रहेंगे। और <clears throat> हालांकि इसमें पॉइंट्स के थोड़े हेरी फेरी होते हैं, जिसमें आपको यहाँ पे एक हज़ार, बारह सौ, चौदह सौ पॉइंट्स ऐसे देखने को मिलते हैं। विराट कोहली यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएंगे, ओडीआई में शायद अच्छा परफॉर्मेंस है और ये शायद क्या मतलब अच्छे ही करते हुए नजर आते हैं, किंग है भाई। शुभमन गिल की बात करें, ये भी रोक के खेलते हैं, बट हमें जो है शुभमन गिल पे भरोसा नहीं होता है ओडीआई में खास करके, और हालांकि टी ट्वेंटी में तो खेल लेते हैं, ओडीआई में हम इनके ऊपर भरोसा नहीं कर सकते। अब देखते हैं, लेके तो चलना चाहिए आप लोग को, अब देखा जाएगा क्या किया जाए। निशांका की बात करें, इनके तरफ से परफॉर्मेंस करने में निशांका तो अभी फिलहाल ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं और परफॉर्मेंस से जूझ रहे थे, लेकिन फिलहाल अच्छा है सब कुछ, ठीक है। श्रेयस अय्यर की बात करें, हाँ श्रेयस अय्यर मैं कहीं ना कहीं से शुभमन गिल से अच्छा मानता हूँ ओडीआई के फॉर्मेट में कि अच्छे कुछ करते हुए नजर आएंगे। बाकी समा विक्रमा की बात करें, ये भी इनके तरफ से एक खेलने वाले प्लेयर हैं, बट आप देखिए इंडिया का कोई भी मैच है तो आप मोस्टली ज़्यादातर साइड जो है वो इंडिया के प्लेयर्स का ही लेंगे, ये जाहिर सी बात है। चलिए दुबे जी की बात करें तो दुबे जी यहाँ पे खेलते हैं, आप लोग ट्राई करके चल सकते हैं, लेकिन मैं फिलहाल के लिए इग्नोर करना चाहूँगा। असलंका की बात करें, इनके तरफ से ड्रीम टीम के अंदर डिफरेंशियल ड्रीम टीम के अंदर नॉट सीवीसी आ सकता है ये प्लेयर। अस, असलंका के बारे में आपको बताया ही हमने। ए फर्नाल्डो देखिए बैटिंग से कंट्रीब्यूट करते हैं, बट फिलहाल के लिए आप लोग इग्नोर करके चल सकते हैं, अच्छे प्लेयर हैं। हसरंगा की बात करें, देखिए बैटिंग बॉलिंग प्रॉपर दोनों चांस मिलने वाला है प्रॉपर, मैं आपको बता दूं। और देखिए इसके ऊपर किसी को डाउट नहीं होना चाहिए, दस दस ओवर बॉलर अगर करा रहे हैं तो वहाँ पे आप खुद सोच सकते हैं कि ये कुछ ऐसे नामी नाम हैं जिसमें ध्यान बहुत कम लोगों का जाएगा। मैं बता रहा हूँ इसमें की प्लेयर कौन रहेगा और आपके लिए ज़रूरी कौन होगा, आप खुद सोचिए। प्रॉपर बॉलिंग कराने का चांस है और आप खुद देख एक बार देखिए, खुद सोचिए एक बार दिल से। हसरंगा विकेट ले लेते हैं, इसके ऊपर डाउट नहीं है। अक्षर पटेल विकेट ले लेते हैं, सुंदर विकेट ले लेंगे, चांस इनको मिलेगा और विकेट ना लें ऐसा हो नहीं सकता है। तो यहाँ से तीनों प्लेयर लाइन से आपको इंपॉर्टेंट दिख रहे हैं, तीनों प्लेयर, क्योंकि देखिए बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देते हुए मोस्ट प्रोबेबली नजर आएंगे दोनों, तीनों गारंटी। तो आप ये तीनों को ट्राई करो। और के मेंडिस की बात करें, कभी कभार ड्रीम टीम के अंदर आते हैं, हमेशा नहीं आते, हालांकि परफॉर्मेंस इनका अच्छा था अभी और अच्छे खेलते हुए नजर आते हैं, बट आप फिलहाल के लिए देख सकते हैं कभी कभार ड्रीम टीम के अंदर आते हैं, हमेशा नहीं। अब बाकी की बात नहीं करेंगे, अगर बाकी की बात नहीं करेंगे तो रियान पराग की बात कर लेते हैं। हाँ आप चाहें तो ट्राई करके चल सकते हैं, हमेशा के लिए मैं मतलब उतना प्रेफर नहीं करता, बट हाँ ट्राई कर सकते हैं चाहें तो। बॉलिंग सेक्शन से आपके लिए कुलदीप यादव बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, विकेट लेस नहीं जाते, खास करके इनकी बात की जाए तो। और मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर का रोल प्ले करने वाले हैं। तीक्षाना की बात करें, तीक्षाना आपके लिए और एक डिफरेंशियल आ सकता है, क्योंकि तीक्षाना का फॉर्म जो है अभी फिलहाल ये थोड़ा सा अच्छा आ रखा है। अभी लंका प्रीमियर लीग हुआ उसके अंदर देखने को मिला, अभी जो अपने मैचेस हुए टी ट्वेंटी के तो उसमें भी देखने को मिला है। हाँ ठीक है बंदा।
आप अर्शदीप सिंह को भी नहीं कह सकते कि विकेट ले जाएंगे, क्योंकि कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, अक्षर पटेल, वाशिंगटन सुंदर, ये चारों के चारों ऐसे हैं कि अगर दो दो विकेट लेके चले जाएं तो आठ विकेट ऐसे ही हो जाएंगे। तो जाहिर सी बात है कि विकेट लेस कोई नहीं जाने वाला। आप इंडिया के ज़्यादातर बॉलर्स को ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद सिराज की बात करें, फिलहाल के फॉर्म में देखा जाए तो मोहम्मद सिराज थोड़े डैमेज नजर आ रहे हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली ओडीआई में देखते हैं शायद कुछ अच्छा करते हुए नजर आए। पाथिराना अनअवेलेबल होने वाले हैं, जो कि एक बैड न्यूज़ है श्रीलंका के लिए। धनंजय कुछ खास नहीं करते हुए नजर आते हैं। खलील अहमद खलील अहमद आपके लिए एक रेफरेंस ला सकते हैं अगर खलील अहमद खेलते हैं। आप एक बात नोटिस कर लेना, मोहम्मद सिराज को इग्नोर करके आप खलील अहमद को ज़रूर ट्राई कर सकते हो। क्यों? क्योंकि पावर प्ले में बंदा बॉलिंग कराने के लिए आता है और मोस्ट प्रोबेबली दो विकेट एक विकेट लेके चला जाएगा, इसके ऊपर कोई डाउट नहीं है। ए फर्नांडो की बात नहीं करेंगे, हालांकि कभी कभार डिफरेंशियल ये भी प्लेयर आ सकता है, कोई डाउट नहीं इसके ऊपर। उसके बाद बात करेंगे हर्षित राणा इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। यहाँ पे इनकी बात करें जो फ्रंट पे आपको दिख रहे हैं सबसे ऊपर में, वो भी ट्राई आप कर सकते हैं। अब बाकी पी मधुसान की बात नहीं करेंगे, डायरेक्टली आपके लिए टीम क्रिएट कर देते हैं जिसमें लोकेश राहुल, कुशल मेंडिस को ले लेते हैं, रोहित शर्मा, विराट कोहली, शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर को या तो शुभमन गिल, दोनों में से किसी को ट्राई करेंगे। निशांका आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। हसरंगा, अक्षर पटेल, वाशिंगटन सुंदर, कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह और मोस्ट प्रोबेबली खलील अहमद, लेकिन फिलहाल के लिए हम इग्नोर कर रहे हैं। तो इस मैच के लिए मैं पर्सनली जो कैप्टन है वो मैं देने वाला हूँ अक्षर पटेल को, और मैं जो वाइस कैप्टन है वो हसरंगा को देने वाला हूँ। अब यहाँ पे बात किया जाए तो कुछ क्या चेंजेस इसके अंदर हो सकता है, क्या रणनीति हो सकता है सीवीसी के लिए। तो सीवीसी के लिए आपके पास टॉप चॉइसेस हैं, क्योंकि खेलने के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम मिलता है। तो यहाँ पे आपके लिए लोकेश राहुल भी आपके लिए कैप्टन के रूप में अच्छे चॉइस हो सकते हैं। रोहित शर्मा आपके लिए तो नहीं बोलेंगे उतना ज़्यादा, क्योंकि रोहित शर्मा मोस्ट प्रोबेबली उतना पॉइंट बनाते हुए नजर नहीं आते, वो कभी कभार आते हैं। तो विराट कोहली एक आपके लिए चॉइस हो सकते हैं। शुभमन गिल की बात नहीं करेंगे। निशांका कभी कभार हार्ड हिटिंग करता है, तो ये हो सकता है तो ये दोनों में से कोई एक परफॉर्मेंस करते हुए नजर आए, बट आप इग्नोर कर सकते हैं फिलहाल के लिए, हमें जो है इसके ऊपर संदेह नहीं है, इग्नोर कर सकते हैं आप। अब बात करेंगे यहाँ पे आप किसे ट्राई कर सकते हैं, तो यहाँ पे अक्षर पटेल, वाशिंगटन सुंदर, ये जो प्लेयर्स हैं इन्हें आप सीवीसी में ट्राई कर सकते हैं, डिफरेंशियल आ सकते हैं। वही बात करें अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव को, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं है इनके ऊपर, ठीक है। वो हम लोग सिचुएशन का अकॉर्डिंग देख लेंगे कि पहले बॉलिंग कौन कर रहा है, पहले बैटिंग कौन कर रहा है, सारा चीज़ आपको बता देंगे। आप लोग टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा अच्छे रिजल्ट के लिए, ज़रूर से एक बार जुड़िएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है हमने, और आप लोग कमेंट पे जाएंगे ना, जहाँ कमेंट किया जाता है, टिप्पणी देखा जाता है, तो वहाँ पे आपको हमारे जो लिंक है वो टेलीग्राम का मिल जाएगा आपको। उस पर क्लिक करते ही आप टेलीग्राम पे हमारे चले जाएंगे और ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन करेंगे तभी आप यहाँ पे उससे जुड़ पाएंगे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much guys.